नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल gk sansar पे। और आज हम सब हिंदी साहित्य का अति महत्वपूर्ण 1000 प्रश्नों का जो हमारा सीरीज चल रहा है उसका पार्ट थ्री डिस्कस करेंगे। और इसके अंतर्गत उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को हम सब डिस्कस करेंगे जो कि आगामी उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं में देखने को मिल सकता है जिसमें हिंदी से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आप इस सेशन को मिस मत कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी लिंक को शेयर कर दीजिएगा। और पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिएगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया। और पिछले सभी पार्ट को देखने के लिए आप प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से हिंदी साहित्य पे क्लिक करके सभी पार्ट को आप देख पाएंगे। तो चलिए हम पार्ट थ्री का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से आज के सेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक किन्हें माना है? चिंतामणि, केशवदास, रत्नाकर या मतीराम। तो आप साथ में आंसर करने की कोशिश कीजिएगा, जिससे कि आपने अगर पहले पढ़ रखा होगा तो रिवीजन भी होती चलेगी और अगर नहीं पढ़ा है तो आप यहां से सीखते चलेंगे। तो यहाँ पे जो सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? तो रहेगा चिंतामणि। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रीतिकाल का प्रवर्तक जिन्हें माना है वो है चिंतामणि। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका सही रहेगा, ठीक है, option A is the right answer. Clear? चलिए क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है? धुरी तीन पायन की हा हा नेकू आनी दे, यह जो मार्मिक चरण है वह किनके काव्य का अंश है? धनानंद, ठाकुर, बोधा या द्विजदेव। धुरी तीन पायन की हा हा नेकू आनी दे, ये मार्मिक चरण जो है किनके काव्य का अंश है? तो यह आपका धनानंद का। तो यहाँ पे आप कोरिलेट कर सकते हैं और आसानी से आंसर कर सकते हैं, धुरी धनानंद, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थ्री देखिए, द्विजदेव का वास्तविक नाम क्या था? द्विजदेव का जो वास्तविक नाम था वो क्या था? राजा नृपशंभु, राजा मानसिंह, बलवंत दास या महेश दास। साथ में आप आंसर करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। और वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए यहाँ पे सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, राजा मानसिंह, ठीक है। क्या रहेगा? राजा मानसिंह, ठीक है। द्विजदेव का वास्तविक नाम क्या था? राजा मानसिंह, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए क्या कह रहा है, कवित रत्नाकर के रचयिता कौन है? कवित रत्नाकर के रचयिता का नाम क्या है? रत्नाकर, मतीराम, सेनापति या भूषण। यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है, अगर आप यहाँ पे कोरिलेट करने के चक्कर में रहेंगे तो गलत यहाँ पे आंसर हो सकता है। तो देखिए यहाँ पे कवित रत्नाकर के रचयिता की अगर हम बात करते हैं तो है सेनापति। यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, रामचंद्रिका के रचयिता कौन है? रामचंद्रिका के जो रचयिता हैं उनका नाम क्या है? चिंतामणि, केशवदास, भिखारी दास या जोधराज।
तो यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर आया है, बहुत अच्छा, Keshav Das is the right answer, option B यहाँ पे बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, रामचंद्रिका का रचयिता कौन है? केशवदास। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या कहता है, डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार रीति निरूपण का आरंभिक ग्रंथ कौन सा है? डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार रीति निरूपण का जो आरंभिक ग्रंथ है वह कौन सा है? कवि प्रिया, कवि कल्पद्रुम, हित तरंगिनी या साहित्य लहरी? तो अगर हम देखिए डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार रीति निरूपण का आरंभिक ग्रंथ तो आपका है हित तरंगिनी और यह है कृपाराम का। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए क्या कहता है, सतसई परंपरा की पहली रचना कौन सी मानी जाती है? सतसई परंपरा की जो पहली रचना है वह कौन सी मानी जाती है? अमृत शतक, वृंद सतसई, नीति शतक या गाथा सप्तशती? तो फटाफट आंसर आप नोट कर लीजिए। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा आपका गाथा सप्तशती। तो ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। ठीक है, सतसई परंपरा की जो पहली रचना मानी जाती है वह है गाथा सप्तशती। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है सभी। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखिए क्या कहता है, रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहने वाले समीक्षक कौन है? रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर जो कहा वह कौन समीक्षक हैं या किसके द्वारा कहा गया? आचार्य शुक्ल के द्वारा, डॉक्टर नगेंद्र के द्वारा या रामस्वरूप चतुर्वेदी के द्वारा या रामकुमार वर्मा के द्वारा? किसके द्वारा रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर कहा गया? तो यहाँ पे जो उसका सही आंसर रहने वाला है वो क्या रहेगा आपका ऑप्शन सी, रामस्वरूप चतुर्वेदी। ठीक है, रामचंद्रिका को छंदों का अजायब घर रामस्वरूप चतुर्वेदी के द्वारा कहा गया। क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। निम्नलिखित रीतिकालीन ग्रंथों को उनके रचयिता से सुमेलित कीजिए। तो अगर आप यहाँ पे एक भी आंसर अगर जानते हैं तो आप यहाँ पे सही उत्तर दे सकते हैं। पाणिनि चरित्र किसकी है? पाणिनि चरित्र जो है वो किसकी है? अगर आप एक भी आंसर जान रहे हैं, सुजान चरित्र किसकी है, काव्य प्रकाश किसकी है, छत्र प्रकाश किसकी है, तो आप यहाँ से आंसर कर सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है क्योंकि क्वेश्चन नंबर नाइन से आपके चार प्रश्न सही हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे अगर हम मैच करते हैं बारी बारी से, देखिए हमें क्या आंसर मिलता है। पाणिनि चरित्र, ठीक है, पाणिनि चरित्र की अगर हम बात करें तो किसकी है? मुबारक। ठीक है, सुजान चरित्र, ठीक है, सुजान चरित्र जो है वो किसकी है? सुदन की। ठीक है, काव्य प्रकाश की अगर हम बात करते हैं तो चिंतामणि, छत्र प्रकाश लाल कवि। तो सही क्रम कौन सा हो गया?
आपका वन का क का थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही क्रम रहेगा आपका वो रहेगा three four one two, three four one two is the right answer, ठीक है। चिंतामणि किसकी है? चिंतामणि की कौन सी है? काव्य प्रकाश। देखिए अगर हम बात करते हैं चिंतामणि के बारे में तो चिंतामणि की अब तक दस कृतियों का पता लगा है, लेकिन जो उपलब्ध पुस्तक है वो मात्र तीन है। अगर दस कृतियों की बात करें तो है काव्य विवेक, कविकुल कल्पतरु, काव्य प्रकाश, छंदोलता, कवित रामायण, रसमंजरी, पिंगल, कृष्णचरित, कवित विचार और श्रृंगार मंजरी। और आपको मैं बताऊं कि श्रृंगार मंजरी जो है वो रचना हाल ही में प्रकाश में आया है, जो कि तेलुगु लिपि में लिखित है और संस्कृत के गद्य ग्रंथ का ब्रज भाषा में पदबद्ध अनुवाद है, ठीक है। और रामायण के अतिरिक्त कवि की उक्त सभी रचनाएं जो हैं वह काव्य शास्त्र से संबंधित है, ठीक है, जिसमें कि सर्वोपरि महत्व जो मिला है वह मिला है किसको? कवि कुल कल्पतरु को, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि संस्कृत ग्रंथ जो काव्य प्रकाश है उसी के आदर्श पर ये जो रचना है की गई है और अपने रचयिता की कृति का मुख्य कारण इन्होंने माना है। तो आपसे मैं एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देनी है कि संस्कृत की जो ग्रंथ है काव्य प्रकाश, इसके रचयिता कौन है? आपको कमेंट करके बताना है कि संस्कृत के ग्रंथ जो काव्य प्रकाश है उसके रचयिता कौन है। क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ मूव करते हैं। आनंदी लाल शर्मा द्वारा बिहारी सतसई पर लिखित फारसी टीका का नाम क्या है? यमक सतसई, शायर सतसई, फिरंगी सतसई या सतसई ए हाजिर। प्रश्न संख्या दस का यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा? क्वेश्चन क्या कह रहा है फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं। आनंदी लाल शर्मा द्वारा बिहारी सतसई पर लिखित फारसी टीका का नाम क्या है? तो है आपका कौन सा? वो है फिरंगी सतसई। ऑप्शन सी यहाँ पे सही रहेगा। प्रश्न संख्या ग्यारह देखिए, बिहारी सतसई के प्रत्येक दोहे पर सवैये की रचना करने वाले कवि कौन है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, कृष्ण कवि, कवि गिरधर या लालचंद? तो कौन है भाई? वो है आपके कृष्ण कवि, ठीक है। बिहारी सतसई के प्रत्येक दोहे पर सवैये की रचना करने वाले जो कवि हैं वो है कृष्ण कवि। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका कौन सा सही रहेगा? ऑप्शन बी। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या बारह पे आते हैं। निम्नलिखित रीतिकालीन ग्रंथों को उनके रचयिता से सुमेलित कीजिए। फिर से आपको उस तरह का प्रश्न आया है और यहाँ अगर आप आंसर कर लेते हैं तो आपके चार प्रश्न यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। तो ध्यान से देखिए, कोशिश कीजिए आंसर करने का।
तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो सही आंसर कौन सा होना चाहिए? देखिए, वीर सिंह देव चरित्र, यह है केशवदास, ठीक है। उसके बाद दूसरा देखते हैं कवि कुल कंठाभरण, है ना, ये होगा क्या? कवि दुल्हा, ठीक है। वृत्त कौमुदी, वृत्त कौमुदी जो है ये किसकी है? मतीराम की। रसबोध रसलीन, रसबोध रसलीन, ऐसे भी आसानी से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? फोर थ्री टू वन, जो कि ऑप्शन डी में, तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही रहेगा। चलिए, बहुत अच्छा ट्राई कर रहे हैं आप सब। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, राधा कन्हाई तो सुमिरन को बहानो है, है ना, राधा कन्हाई तो सुमिरन को बहानो है, रीतिकालीन कवियों की भक्तिहीनता के संदर्भ में उक्त समीक्षा करने वाले कौन है? बहुत जबरदस्त प्रश्न है, यूजीसी नेट में आया हुआ प्रश्न है। तो यहाँ पे जो आंसर होगा वो क्या होगा? तो होगा आपका भिखारी दास। क्या होगा? भिखारी दास, ठीक है। अब देखिए प्रश्न संख्या चौदह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि यहाँ पे भी आप जब एक प्रश्न को हल करेंगे तो यहाँ से आपके चार प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे। तो क्या कह रहा है कि निम्नलिखित रीति ग्रंथों को रीतिबद्ध कवियों में सुमेलित कीजिए। तो एक तरफ आपको कवि का नाम दिया गया है और दूसरी तरफ ग्रंथ का दिया गया। तो देखिए यहाँ पे सिंह जो आ गया ना, ये आपका गुरु गोविंद सिंह का है, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान दीजिएगा। तो अगर हम लोग यहाँ पे बारी बारी से देखेंगे तो क्या मिलेगा हमें, साथ में आप करेंगे, ठीक है। कवि कुल कंठाभरण ये किसकी है भाई? इसके कवि जो है कौन है? तो इसके कवि जो हैं वो हैं आपके मतीराम, ठीक है। कौन है? मतीराम। छंदमाला की अगर हम बात करते हैं तो इसके कवि कौन है? केशवदास। ललित ललाम की अगर हम बात करते हैं तो इसके कवि कौन है? ललित ललाम जो है इसके कवि कौन है? कवि दुल्लह। और सर्व सोलह प्रकाश जो है इसके कवि कौन है? गुरु गोविंद सिंह। तो सही क्रम हमें क्या मिला? Four one two three, four one two three यहाँ पे सही रहेगा। अपने आंसर को आप मैच कीजिए, देखिए क्या आपने सही आंसर को यहाँ से फीड किया है या नहीं। प्रश्न संख्या पंद्रह पे चलते हैं। किस विद्वान ने केशवदास को भाषा का मिल्टन की संज्ञा दिया? वह कौन विद्वान है जिन्होंने केशवदास को भाषा का मिल्टन की संज्ञा दी? गणपति चंद्रगुप्त, मिश्र बंधु, पद्मश्री शर्मा या फिर डॉक्टर नगेंद्र। तो सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पे? बहुत अच्छा ट्राई करिए आप सब, मिश्र बंधु यहाँ पे सही जवाब रहेगा, ठीक है। केशवदास को भाषा का मिल्टन की जो संज्ञा दिया गया वो मिश्र बंधु के द्वारा दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न संख्या सोलह पे। जायसी कृत अखरावट की तर्ज पर लिखा रामदास सहाय के ग्रंथ का नाम क्या है? जायसी कृत जो है अखरावट, उसी के तर्ज पर रामदास सहाय ने एक ग्रंथ लिखा, उसका नाम क्या है?
कोशिश कीजिए। तो है ककहरा। क्या है? ककहरा। तो ऑप्शन यहाँ पे सी आपका सही जवाब है, आप मैच कीजिए अपना आंसर को, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 17 देखिए क्या कहता है, नायिका भेद की दृष्टि से सर्वप्रथम रीतिकालीन ग्रंथ कौन सी है? नायिका भेद की दृष्टि से अगर देखें तो सर्वप्रथम रीतिकालीन जो ग्रंथ है वह कौन सा है? तो वह है आपका सुख सागर तरंग। कौन सा है? सुख सागर तरंग। चलिए प्रश्न संख्या 18 देखते हैं, छंद निरूपण ग्रंथों में प्राचीनतम रीतिकालीन ग्रंथ कौन सा है? छंद निरूपण ग्रंथों में प्राचीनतम रीतिकालीन ग्रंथ जो है वह कौन सा है? छंद निरूपण की बात हुई यहाँ पे, तो सही आंसर क्या रहेगा? छंदमाला, ठीक है। तो ऑप्शन यहाँ पे डी आपका जो है बिल्कुल करेक्ट रहने वाला है, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या 19 फिर से आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आप जब यहाँ पे आंसर करेंगे तो एक प्रश्न से आपके चार प्रश्न यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। और इस तरह से हम लोगों ने अभी तक चार प्रश्नों को देख लिया है ना। तो रीतिकालीन ग्रंथों की उनके रचयिता से मिलाइए, तो यहाँ पे करना क्या है, आपको मैच करनी है, और अगर आप एक आंसर भी यहाँ जानते हैं तो आप इसे आसानी से हल कर देंगे। देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या रहेगा, सुधा निधि किसकी है भाई? सुधा निधि जो है वो किसकी है? सुधा निधि जो है वह तोष की है, ठीक है। रतन हजारा किसकी है? रसनिधि, ठीक है। द्रोण पर्व कुलपति मिश्र, रमासो मेघ चिंतामणि। यानी कि यहाँ पे जो अगर देखें रीतिकालीन ग्रंथों के रचयिता के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पे जो सही क्रम होगा वह 1 2 3 4 होगा। क्या होगा? 1 2 3 4, ठीक है। तो यहाँ पे सही क्रम जो होगा आपका 1 2 3 4, क्लियर। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। चलिए प्रश्न संख्या 20 देखिए, निम्न में से कौन सा रीति ग्रंथ मतीराम का नहीं है? यहाँ पे तीन तो ऐसे हैं जो कि मतीराम का है, एक जो है मतीराम का नहीं है, वो आपको फाइंड आउट करनी है। तो कौन सा है? वृत्त विचार। और आपको कमेंट करके बताना है कि वृत्त विचार किसकी ग्रंथ है। चल प्रश्न संख्या 21 देखते हैं। 21 क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सी कृति गुरु गोविंद सिंह की विरचित नहीं है? प्रश्न संख्या 21 बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस प्रश्न को पूछा जा चुका ऑलरेडी। तो यहाँ पे आंसर क्या रहने वाला है? तो सही आंसर रहेगा कवित प्रकाश, ठीक है। कौन सी कृति गुरु गोविंद सिंह विरचित नहीं है? तो है कवित प्रकाश। बाकी सर्व सोलह प्रकाश, सुनिधि प्रकाश, सॉरी सुनीति प्रकाश और चंडी चरित, ये सभी जो है गुरु गोविंद सिंह की है, ठीक है। चल प्रश्न संख्या 22 देखिए क्या कह रहा है, सुजान रहित प्रबंध, सुजान विलास, सुजान चरित्र के रचयिता कौन है? देखिए यहाँ पे तीन है, है ना, सुजान रहित प्रबंध, सुजान विलास और सुजान चरित्र, इसके रचयिता जो है क्रमशः कौन है? तो क्रमशः बात हुआ यानी कि क्रमशः देखा जाए तो यहाँ पे सही आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? तो देखिए सुजान रहित प्रबंध जो है ये धनानंद की है, ठीक है, सुजान विलास जो है सोमनाथ की है और सुजान चरित्र जो है सुदन का है। तो यहाँ पे सही क्रम जो रहेगा वो आपका ऑप्शन डी रहेगा, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पे सही आंसर होने वाला है। प्रश्न संख्या 23 देखिए क्या कह रहा है, कवि राज शिरोमणि उपाधि प्राप्त कवि कौन है? कवि राज शिरोमणि उपाधि प्राप्त जो कवि हैं इन चार ऑप्शन में से वो कौन है? तो नो डाउट आप सभी को आंसर पता होगा, पद्माकर। कौन है? पद्माकर, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पे सी आपका सही रहेगा। प्रश्न संख्या 24 देखिए, छल को चौंतीसवां संचारी भाव मानने वाले रीतिबद्ध कवि कौन है? छल को चौंतीसवां संचारी भाव मानने वाले रीतिबद्ध कवि कौन है? तो कौन है? देव जी, ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन डी आपका सही रहने वाला है, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या 25 देखिए, रसलीन का वास्तविक नाम क्या है? हम लोगों ने बात की है पहले भी, है ना, सैयद अशरफ, महेश दत्त, सैयद गुलाम नबी या बलीद। रसलीन, तो रसलीन की जो वास्तविक नाम है वह सैयद गुलाम नबी। तो ऑप्शन यहाँ पे सी आपका सही रहेगा। और उम्मीद करता हूं आप सबको सेशन पसंद आया होगा और आप लोगों ने मैक्सिमम प्रश्नों का सही जवाब भी दिया होगा। तो कितने प्रश्न आपके सही हुए आप कमेंट करके बता सकते हैं। और वीडियो पसंद आई तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और पहली बार आप हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। Thanks for watching.